हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले चार्ट पे आना चाहेंगे और चार्ट पे आपको ग्रीन और रेड कैंडल दिख रहा होगा। यहाँ पे हम रेड कैंडल पे फोकस करना चाहेंगे, क्यों वो थोड़ी देर बाद आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा। यहाँ पे आपको इस रेड कैंडल पे फोकस करना और इस वाले रेड कैंडल पे फोकस करना, और इस तरह का रेड कैंडल आपको जहाँ कहीं भी दिखे आप इसको भी इंक्लूड कर सकते हैं। तो आप इसके बेसिस पे सेल पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको कुछ और पॉइंट ध्यान में रखना होता है, लेकिन जब भी इस तरह का रेड कैंडल फॉर्म हो, इस तीनों में से कोई सा भी रेड कैंडल फॉर्म हो, आप सेल साइड की तरफ जाने के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन अगर आपको इस तरह का रेड कैंडल का फॉर्मेशन कहीं देखने को मिले तो क्या करना है, यहाँ पे आपको सेलिंग अवॉइड करना है। क्यों अवॉइड करना है, इसके पीछे का रीजन क्या है, लॉजिक क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है, वो सब हम आगे समझेंगे। लेकिन जहां कहीं भी आपको इस तरह का रेड कैंडल देखने को मिले आपको सेलिंग अवॉइड करना। ये वाला भी रेड कैंडल कहीं देखने को मिले सेलिंग अवॉइड करना, ये वाला भी देखने को मिले सेलिंग अवॉइड करना। साथ ही साथ अगर आपको कहीं पे इन दोनों टाइप का रेड कैंडल भी देखने को मिले तो क्या करना, यहाँ पे भी आपको सेलिंग अवॉइड करना। लेकिन अगर आपको इस तरह का रेड कैंडल कहीं पे देखने को मिल जाए तो फिर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे भी इसके बेसिस पे आप सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। अब आपके मन में कंफ्यूजन हो रहा होगा डेफिनेटली कि कहीं पे हम बोल रहे हैं कि इस वाले रेड कैंडल पे सेल करो, इस वाले रेड कैंडल पे सेल मत करो, तो ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं और किस बेसिस पे बोल रहे हैं। तो वही कंफ्यूजन आज हम इस वीडियो में दूर करने जा रहे हैं कि आपको किस वाले रेड कैंडल पे सेल साइड की तरफ नहीं जाना है। जनरली आपको कोई नहीं बताता है, लेकिन मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कौन-कौन से रेड कैंडल है जहां पे जनरली ऑपरेटर्स आपको ट्रैप करने की कोशिश करते हैं, रिटेल ट्रेडर को ट्रैप करने की कोशिश करते हैं, वो वाला आपको समझने की जरूरत है। और अगर आप यहाँ पे ट्रैप से बच जाएंगे तो आप अल्टीमेटली प्रॉफिट बना सकते हैं। तो इसलिए आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ वैसा रेड कैंडल जहां पे आपको सेल साइड की तरफ नहीं जाना है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, आज हम बात करने जा रहे हैं RED CANDLES जहां आपको सेल नहीं करना है। यानी यहां पे आपको स्क्रीन पे फाइव रेड कैंडल दिख रहे होंगे। पहला ये है, दूसरा रेड कैंडल ये है, तीसरा रेड कैंडल ये है, चौथा रेड कैंडल ये है और पांचवा रेड कैंडल ये है। ये पांच रेड कैंडल आपको जहां कहीं भी दिखे, चाहे सपोर्ट लेवल के पास दिखे या फिर रेजिस्टेंस लेवल के पास ही क्यों ना दिखे, आपको यहाँ पे सेल साइड की तरफ नहीं जाना। इन पांचों कैंडल पे आपको भरोसा नहीं करना, क्योंकि ये पांचों कैंडल में जनरली ऑपरेटर्स का बहुत बड़ा हाथ होता है और यही पांच कैंडल के बेसिस पे अगर आप सेल करेंगे तो आप ऑपरेटर्स के गेम में फंस सकते हैं, उनके जाल में फंस सकते हैं और एज रिजल्ट आपको ज़बरदस्त लॉस उठाना पड़ेगा। तो क्या करना है, इन पांचों कैंडल पे आपको सेलिंग अवॉइड करना है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप सेलिंग अवॉइड करेंगे तो लॉस को अवॉइड कर सकते हैं, सेलिंग अवॉइड करेंगे तो आपका लॉस भी अवॉइड हो सकता है और अल्टीमेटली आप यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हैं। तो इन सारे रेड कैंडल पे हमें क्यों सेल साइड की तरफ नहीं जाना, चलिए ये हम एक एक करके इसके पीछे कॉन्सेप्ट समझते हैं, फिर हम चार्ट पे चलेंगे और वहाँ पे हम इन सबको डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले इस पहले वाले रेड कैंडल पे ऊपर फोकस करते हैं। यहाँ पे क्या कुछ हुआ, अगर आपको कैंडल का कलर छोड़ के उस पार्टिकुलर कैंडल पे बायर्स और सेलर्स में किसका स्ट्रेंथ ज़्यादा है और कौन ज़्यादा एक्टिव है वो अगर आपको समझना है तो सबसे पहले कैंडल का कलर रेड है, मतलब यहाँ पे सेलर्स का कब्जा, यानी सेलर्स ने मार्केट को कंट्रोल कर रखा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको मार्क करना है क्या, हाई मार्क करना और लो मार्क करना। ये सारा कॉन्सेप्ट मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था। अगर आपने हमारा लास्ट वीडियो नहीं देखा, जो कि यहाँ पे मैंने ग्रीन कैंडल के ऊपर डिस्कस किया, वैसा ग्रीन कैंडल जहां पे आपको बाई नहीं करना, और आज हम डिस्कस कर रहे हैं वैसा रेड कैंडल जहां पे SELL नहीं करना। तो आपने ग्रीन कैंडल वाला अगर वीडियो नहीं देखा तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोनों वीडियो को आप एक साथ बैक टू बैक देखने की कोशिश कीजिए, तब जाके आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। तो यहाँ पे आपको हाई और लो मार्क करना, उसके साथ साथ आपको क्लोजिंग प्राइस भी मार्क करना। अब देखना है कि हाई और क्लोज के बीच में कितना डिस्टेंस है और लो और क्लोज के बीच में कितना डिस्टेंस है। लो क्लोज के बीच में ये डिस्टेंस रहा और हाई क्लोज के बीच में ये वाला डिस्टेंस रहा, मतलब लो और क्लोज के बीच में डिस्टेंस ज़्यादा है। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि यहाँ पे बायर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं और बायर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव है, मतलब बायर्स ने हथियार उठा लिया सेलर्स के अगेंस्ट जाने का, और कभी भी कैंडल कलर आपका आने वाले टाइम में ग्रीन हो सकता है, मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है। इसलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेलिंग अवॉइड करेंगे। यहाँ पे मार्केट सेलर्स के कंट्रोल में अभी जरूर है, लेकिन बायर्स भी एक्टिव हो चुका है, यानी कभी भी अपना पोजीशन चेंज कर सकता है। पहले कैंडल कॉन्सेप्ट के लिए दूसरा कैंडल, यहाँ पे भी हम सेम कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे, हाई लो क्लोज, डिस्टेंस देख सकते हैं, डिस्टेंस में ज़्यादा कोई अंतर नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पे सेलर्स के कंट्रोल में मार्केट है, लेकिन बायर्स भी बहुत ज़्यादा एक्टिव है। बायर्स ने भी अपना दम दिखाया और अच्छा खासा दम दिखाया, और जहां पे बायर्स का हमें दम देखने को मिल रहा है तो वहां पे SELL करना बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है। आप चाहो तो यहाँ पे SELL कर सकते हो। कई बार इस तरह का रेड कैंडल के बाद मार्केट नीचे भी जाता है, लेकिन क्या होता है 90 टू 95% चांसेस इसके बाद मार्केट नीचे नहीं जाता है। इसके बाद जनरली क्या होते हैं, ट्रैप हो जाते हैं बहुत सारे retail trader. As a result यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ नहीं जाना। तो दूसरा कैंडल के पीछे कॉन्सेप्ट यही है कि प्राइस यहाँ तक आया, अब यहाँ पे सेलर्स एक्टिव नहीं थे, यहाँ पे सेलर्स को इंटरेस्ट नहीं था और सेलर्स को भरोसा भी नहीं था कि इसके नीचे प्राइस जा सकता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे सेलर्स आपके कमजोर हुए और जैसे ही सेलर्स कमजोर हुए क्या हुए, बायर्स ने यहाँ पे एंट्री किया और प्राइस को ऊपर ले गया और यहाँ पे क्लोजिंग दिलवाया। मतलब यहाँ पे बायर्स ने सेलर्स को पुल बैक किया, धक्का देके काफी अंदर तक पहुंचा दिया। मतलब यहाँ पे बायर्स ने स्ट्रेंथ दिखाया। अब दो कंसेप्ट क्लियर। अब ये दो कैंडल को हम एक साथ देखना चाहेंगे। इन दो रेड कैंडल पे क्या है, सेलर्स का दबदबा है, सेलर्स ने मार्केट को कंट्रोल कर रखा है और सेलर्स का यहाँ पे स्ट्रेंथ भी ज़्यादा है, लेकिन इतना स्ट्रेंथ भी नहीं है कि इसके बेसिस पे यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जा पाएँ। इसके बेसिस पे हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे क्योंकि यहाँ पे हमें उतना स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिल रहा। At least two third candle sellers के कब्जा में होना चाहिए तब जाके हम सेल साइड की तरफ जाएंगे, लेकिन वहाँ पे इतना नहीं है। एटलीस्ट हम इतना पे आएंगे। अगर इतना पार्ट सेलर्स ने कब्जा किए रहता, अगर कैंडल का बॉडी यहाँ तक रहता तो फिर हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं, लेकिन कैंडल का बॉडी इससे थोड़ा सा छोटा है, थोड़ा सा ऊपर है, इसलिए यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे क्योंकि इसके बाद भी बहुत बार बायर्स मार्केट को कंट्रोल करते हुए देखे गए। उसके बाद पांचवा आपका डोजी कैंडल है, जिसके बेसिस पे ना इधर आपको बाई साइड की तरफ जाना, ना ही आपको सेल साइड की तरफ जाना। इसके बाद फॉलो अप कैंडल क्या बनता है, अगर बायर्स मार्केट कंट्रोल करता है तो बाई साइड की तरफ जाइए, सेलर्स कंट्रोल करता है तो सेल साइड की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दिखाता है कि बायर्स और सेलर्स दोनों न्यूट्रल है, मतलब दोनों इक्वल अमाउंट में मौजूद है, किन्हीं का भी मार्केट में कंट्रोल नहीं है। इसलिए ये पांच कैंडल जहां कहीं भी दिखे आपको इसके बेसिस पे सेल साइड की तरफ नहीं जाना। चलिए चार्ट पे चलते हैं और ये पांच कैंडल को आइडेंटिफाई करते हैं और वहां भी सेम कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब हम वापस से चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका टीसीएस का डेली वाला चार्ट है। और यहाँ पे हम जनरली इस टाइप का रेड कैंडल अगर आपको फाइंड करना है तो हम डेली चार्ट पे प्रेफर करते हैं, लेकिन ये वाला रेड कैंडल आपको कहीं भी दिखे, कोई भी टाइम फ्रेम में दिखे, चाहे वो डेली हो, आवरली हो, पंद्रह मिनट हो, पाँच मिनट हो, आपको सेलिंग अवॉइड करना, क्योंकि कैरेक्टरिस्टिक्स आपको सेम देखने को मिलेगा, बस टाइम फ्रेम चेंज है, बाकी कैरेक्टरिस्टिक्स आपको सेम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे टाइम फ्रेम का कोई लिमिटेशंस नहीं है और डेली चार्ट में ये वाला सारा कैंडल हमें परफेक्टली मिल गया, पाँच मिनट पंद्रह मिनट में जल्दी हमें देखने को नहीं मिलता है, इसलिए यहाँ पे हम डेली चार्ट पे आके आपको एग्जाम्पल बता रहे हैं, जबकि आपका इस्तेमाल आप किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। अब देखिए जो जो कैंडल आपको मार्क दिख रहा हो उन सारे रेड कैंडल पे आपको सेल साइड की तरफ नहीं जाना। यहाँ पे हम एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम इस वाले रेड कैंडल के ऊपर फोकस करना चाहेंगे, बात करना चाहेंगे। अब यहाँ पे देखिए इस वाले रेड कैंडल में क्या हो रहा है, बॉडी अच्छा खासा है, ये आपका हाई है और ये आपका लो है, और क्लोजिंग आपका कहाँ पे दिया, क्लोजिंग आपका यहाँ पे दिया, मतलब यहाँ पे सेलर्स का स्ट्रेंथ हमें यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे आपको एग्जांपल भी दिख रहा होगा, ये वाला रेड कैंडल को आप इससे कंपेयर कर सकते हैं, ये वाला कैंडल आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ पे सेलर्स में स्ट्रेंथ है, सेलर्स का दबदबा भी है, लेकिन इतना स्ट्रेंथ नहीं है कि इसके बेसिस पे हम सेल साइड की तरफ जा पाए, इस पे हम भरोसा करके, इस पे हम ट्रस्ट करके सेल साइड की तरफ जा पाए। यहाँ पे क्या होता है, इसके पीछे कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश कीजिए। ये पांच कैंडल क्या है, आप चूहादानी का एग्जाम्पल ले सकते हैं, चूहा पकड़ने वाला जो हम इस्तेमाल करते हैं अपने घर में, उसमें क्या करते हैं, अगर आप खाली वो रख दो चूहा पकड़ने वाला तो उसमें चूहा कभी फंसेगा नहीं फंसेगा, उसमें आपको रोटी का टुकड़ा डालना पड़ता है। ये एग्जाम्पल मैंने लास्ट वीडियो में भी लिया था। तो वहाँ पे आपको रोटी का टुकड़ा डालना पड़ता है, तब जाके वो उसको खाने के लिए आते हैं और तब जाके उसमें वो ट्रैप होते हैं, तब जाके उसमें फंसते हैं। तो ये सारा कैंडल आपको वही काम करता है, रोटी का टुकड़ा वाला काम करता है। ये सारे सेलर्स को TRAP करने की कोशिश करते हैं। रिटेल ट्रेडर जो सेल साइड की तरफ जाना चाहते हैं उनके लिए रोटी का टुकड़ा है। जैसे ही एक रेड कैंडल देखते हैं उनको लगता है कि मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगा, और जैसे वो सेल पोजीशंस लेते हैं क्या होता है, मार्केट ऊपर जाता है और वो जाल में फंस जाते हैं, वो TRAP हो जाते हैं। सेम टाइप ऑफ कैंडल यहाँ पे फॉर्म हुआ था। अगर आप इसके बेसिस पे सेल साइड की तरफ जाते हैं, मार्केट क्या हुआ, ऊपर गया, इसके बेसिस पे सेल साइड की तरफ जाते हैं, जाल में फंस जाते हैं और अल्टीमेटली क्या होता, नुकसान होता। तो इसलिए यही सब कॉन्सेप्ट आपको रियल टर्म्स में देखने को मिलेगा मार्केट में, और ये चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा। और ये जो भी कुछ बताता है सारे लोग पैसे लेके बताते हैं, पेड क्लास में बताते हैं, और वो भी अच्छे तरीके से नहीं बताते। मैं आपको फ्री में ये सारा इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, बस रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। तो पहला कैंडल का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। दूसरा ये वाला कैंडल देखिए, ये वाला कैंडल भी आपको जहां कहीं भी फॉर्म हो, ये आपका इस तरह का डोजी टाइप कैंडल है, परफेक्ट तो नहीं है। ये कैंडल आपको परफेक्ट बहुत कम जगह देखने को मिलेगा। ये कैंडल आपको 80% टू अगर 95% भी कहीं पे कहीं पे मैच करता हुआ दिख रहा है तो उसके बेसिस पे आप रिएक्ट कर सकते हो। परफेक्टली मैच वाला कैंडल आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। तो ये आपका परफेक्ट तो नहीं है, लेकिन डोजी से मिलता जुलता कैंडल है, न्यूट्रल टाइप का कैंडल है। तो इसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे, यहाँ पे हम सेलिंग अवॉइड करेंगे। और देखिए अल्टीमेटली क्या हुआ, इसके बाद मार्केट रेंज बाउंड पकड़ा और फिर मार्केट आपका अप साइड की तरफ गया। और यहाँ पे बहुत सारा आपको रेड कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। अब यहीं पे मैं आपको दो एग्जांपल दे रहा हूँ। देखिए ये रेड कैंडल है जहाँ पे क्या है, सेलर्स का स्ट्रेंथ दिख रहा है और सेलर्स ने 2/3 मार्केट पे कब्जा कर रखा है। यहाँ पे भी सेलर्स का स्ट्रेंथ दिख रहा है, सेलर्स ने 2/3 कब्जा कर रखा है। इसके बाद मार्केट आपका गिरा भी है। तो ये दो रेड कैंडल जहां पे आप सेल साइड की तरफ जा सकते हैं और मार्केट भी देखिए इसके अकॉर्डिंग रिएक्ट किया, यहाँ से आपको अच्छा खासा गिरावट दिखा है। लेकिन इस वाले रेड कैंडल पे अगर हम बात करें तो ये आपका इसका एग्जाम्पल है, दूसरा कैंडल का एग्जाम्पल यहाँ पे आप समझ सकते हैं। यहाँ पे क्या कुछ हुआ है, हाई मार्क कीजिए इसका, लो मार्क कीजिए और क्लोजिंग मार्क कीजिए। क्लोज हाई में के बीच में जो डिस्टेंस है कम है, जबकि क्लोज और लो के बीच में जो डिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा। मतलब यहाँ पे बायर्स ने बहुत ज़्यादा दम दिखाया, यानी आपका सेलर्स इस लेवल तक आ गए थे, लेकिन बायर्स ने क्या किया, बायर्स ने उनको धकेला है यहाँ से और उनको इस लेवल के आसपास क्लोजिंग दिलवाया। मतलब यहाँ पे बायर में स्ट्रेंथ है तभी तो सेलर्स यहाँ तक आ गए थे, इनको वापस से धक्का देके यहाँ तक पहुंचा दिया। अगर बायर में स्ट्रेंथ नहीं रहता तो क्लोजिंग आपका इसके आसपास देता, जैसे यहाँ पे हमें देखने को मिला था। लेकिन यहाँ पे बायर्स में स्ट्रेंथ है और जैसे बायर में स्ट्रेंथ आता क्या करते हैं हम, एटलीस्ट अगर आप बाय मत करो लेकिन सेल साइड की तरफ भी मत जाओ। तो यही वो सारा कैंडल दिखा रहा है जहाँ पे आपको सेल साइड की तरफ नहीं जाना। ये भी आपका सेम उसी टाइप का कैंडल है, देख सकते हैं, जहाँ पे आपको बायर्स और सेलर्स का जो स्ट्रेंथ है लगभग बराबर देखने को मिल रहा। मार्केट सेलर्स के कंट्रोल में है, लेकिन जैसे ही बायर्स ने वहां पे अपना दम दिखाया, बायर्स ने विद्रोह करना शुरू कर दिया, बायर्स ने अपना हथियार उठा लिया, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इसका साथ छोड़ना है और हमें मार्केट से दूरी बना के रखना है। अभी आपका ये दो कैंडल देख लीजिए, ये आपका पहला वाला कैंडल जैसा है, ये वाला पहला वाला है और इसको आप डोजी कैंडल जैसा समझ सकते हैं। ये दो कैंडल आपको बैक टू बैक बना है।
और ये आपका एक परफेक्ट TRAP हो जाता है। पहला कैंडल आपका नीचे आया, जैसे ही पहला कैंडल क्लोजिंग दिया, दूसरे कंफर्मेशन के लिए लोग वेट करते हैं, और जैसा ही ये रेड कैंडल फॉर्म हुआ है क्या करते हैं यहाँ पे लोग सेल पोजीशंस ले लेते हैं। सेल पोजीशंस जैसे ही लोगे, अगला बार क्या हुआ, मार्केट गैप अप ओपन दिया, जो भी स्टॉप लॉस था सारा हिट करके आपको नुकसान देके चला गया। तो ये आपका परफेक्ट TRAP बिछाया जाता है स्पेशली रिटेल ट्रेडर के लिए, और रिटेल ट्रेडर इस TRAP में फंसते हैं और वो अल्टीमेटली नुकसान करते हैं। और यहाँ पे गारंटी के साथ बोल रहा हूँ बहुत सारे रिटेल ट्रेडर यहाँ पे TRAP हुए होंगे और यहाँ पे नुकसान किए होंगे। और उसके बाद ग्रीन कैंडल फॉर्म किया, प्राइस आपका all the way up side की तरफ निकला है। यहाँ पे मैं आपको और एग्जांपल दिखाना चाहूंगा, टीसीएस के ही चार्ट पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको और एग्जांपल देखने को मिलेगा। और कई कई बार आपको नेक्ड आई से सारा कुछ देखने को नहीं मिलेगा, कई कई बार हमें कैंडल ब्लेंड करना पड़ता है, यानी हमें यहाँ पे चार्ट के अंदर जाना पड़ता और फिर हमें समझ में आता है कि ऐसा कुछ हुआ। कई कई बार सिंगल कैंडल देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे देखिए आपको नेक्ड आई से कुछ समझ में नहीं आएगा, यहाँ पे रेड कैंडल है, फिर आपको ग्रीन कैंडल है। अब इसके बेसिस पे क्या कुछ हुआ है, बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना है क्योंकि रेड कैंडल में स्ट्रेंथ ज़्यादा, कोई बोलेंगे बाई साइड की तरफ जाना, लेकिन क्लियर कट कुछ नहीं पता चल रहा। अब यहाँ पे क्या करते हैं, दोनों कैंडल को हम ब्लेंड करके देखते हैं, यानी दोनों कैंडल को मिक्स करके देखते हैं। और कैंडल ब्लेंडिंग के ऊपर हमने बहुत सारा वीडियो ऑलरेडी बना रखा, नहीं देखा तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में तो लिंक आपको मिल ही जाएगा। तो यहाँ पे ब्लेंड करते हैं, प्राइस आपका ओपन हुआ इसके करीब, क्लोजिंग कहाँ पे दिया, क्लोजिंग आपको यहाँ पे दिया। कैंडल का कलर क्या बनेगा, रेड बनेगा, ध्यान दीजिए कैंडल कलर आपका रेड होगा, ऊपर में छोटा सा टेल होगा, नीचे में अच्छा खासा टेल देखने को मिलेगा। अब देखिए यहाँ पे रेड कैंडल का दबदबा था, ग्रीन कैंडल बना, लेकिन इसे छोटा बना, लेकिन यहाँ पे हमें क्या दिखा रहा, यहाँ पे हमें रेड कैंडल जो बना है आपका इस तरह का रेड कैंडल बना है, और जहाँ पे हमें क्या करना है, सेलिंग अवॉइड करना था। अगर आप यहाँ पे कैंडल ब्लेंड करते हैं तो आपको ये वाला रेड कैंडल देखने को मिल जाता जहाँ पे आपको सेलिंग अवॉइड करना था और फिर आप यहाँ पे लॉस से बच सकते थे। तो यहाँ पे आपको बाई साइड की तरफ नहीं जाना और कैंडल ब्लेंड करके यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, TRAP से बच सकते हैं। ये क्लियर होगा। यहाँ पे आपको एक और एग्जांपल बताना चाहूंगा, हम इन्फोसिस के चार्ट पे आते हैं, ठीक है। अब कई कई बार क्या होगा, इन सारे रेड कैंडल के बाद मार्केट आपका गिरता भी है, लेकिन वो कब होता, वो सिर्फ आपका पाँच से दस परसेंट ही होता। जनरली इसके बाद लोग TRAP होते हुए दिखते हैं और कई कई बार इसके बाद मार्केट गिरा भी दिया जाता ताकि रिटेल ट्रेडर के बीच में भरोसा है, हाँ इसके बाद मार्केट गिरता भी है, इसलिए हमें इसके बाद सेल साइड की तरफ जाना। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं ये कैंडल लगभग आपका जो फॉर्म हुआ इस तरह का फॉर्म हुआ है और ये रेड कैंडल आपका डोजी टाइप बोल सकते हैं, लेकिन इसके बाद भी मार्केट आपका गिरा है। इसके बाद तो मार्केट का गिरना थोड़ा सा ही हुआ है, फिर मार्केट रिवर्सल दिखा दे, लेकिन इसके बाद मार्केट आपका अच्छा खासा गिरा है और ये आपको रेगुलर बेसिस पे देखने को नहीं मिलेगा, ये आपको कभी-कभी देखने को मिलेगा। और यही वो रहता है जिसके बेसिस पे क्या करते हैं, रिटेल ट्रेडर अपना माइंड मेकअप कर लेते हैं कि अगली बार जब ऐसा होगा तो हम सेल करेंगे, और यही अगली बार जब होता है जब वो TRAP हो जाते हैं, जाल में फंस जाते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेलिंग अवॉइड करेंगे। एटलीस्ट हमारा थोड़ा बहुत प्रॉफिट ही गया है, लेकिन हम एक हैबिट डेवलप करें और उस हैबिट के बेसिस पे हमें बड़ा बड़ा लॉस से बच सकते हैं। यहाँ पे आपको छोटा छोटा प्रॉफिट देके क्या करेगा, बड़ा नुकसान उठाना को मजबूर कर देगा। सिंपल सा देख सकते हैं, कैंडल में जब तक टू थर्ड आपका सेलर्स का कब्जा ना रहे, टू थर्ड बॉडी ना रहे रेड कैंडल में, तब तक आप सेल साइड की तरफ मत जाओ। ऐसे ही अगर टू थर्ड ग्रीन बॉडी ना रहे तो उसके बेसिस बाई साइड की तरफ मत जाओ। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको एकदम क्लियर कट समझ में आ गया होगा और ये यूनिक कॉन्सेप्ट आपको कोई नहीं बताएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। बस इसको आपको लाइव मार्केट में फॉलो करना। अब इसके बेसिस पे ट्रेड लेने मत कूद जाना, पहले इसको आप प्रैक्टिस करो, एटलीस्ट आधे महीने एक महीने तक इसको प्रैक्टिस करो, उसके बाद अगर सारा कुछ सही जाता है फिर इसके बेसिस पे आप ट्रेड ले सकते हो या फिर इसको लाइव मार्केट में इंप्लीमेंट कर सकते हो। सो, उम्मीद करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट को लेकर। जय हिंद।